हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shyna Goyal पर। सो फ्रेंड्स, इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द इंडियन एडोलसेंस। क्या इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, चाहे वो फिजिकल हैं, कॉग्निटिव हैं, सोशल, इमोशनल, स्पिरिचुअल, तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स एक ही सेशन में हम आज डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स। सो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अगर आपने मेरी प्रीवियस, अ, वीडियोस मिस की हैं तो वो डेफिनेटली चेकआउट कीजिए, क्योंकि डिटेल में मैंने हर चीज़ को आपको एक्सप्लेन किया है और आप अपनी वर्डिंग में पेपर में बहुत अच्छे से लिख कर आ सकते हैं। तो सभी जो वीडियोस हैं वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं उनके लिंक्स डाल दूंगी, तो आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। So now let's begin. So देखिए, जैसे कि हमने ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में डेवलपमेंट के जो स्टेजेस हैं वहाँ पर हमने एडोलसेंट्स के बारे में डिस्कस किया था। तो ये ऐसा पीरियड है ह्यूमन ग्रोथ में जो आता है चाइल्डहुड और एडल्टहुड के बीच में, ठीक है। ये 10 साल की उम्र से, 9-10 साल की उम्र से स्टार्ट हो जाता है और 19 की उम्र तक, 19-20 की उम्र तक हम कहते हैं कि रहता है। नेक्स्ट स्लाइड में आपको पता लगेगा इसके 3 फेजेस होते हैं एडोलसेंस के, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए इसका जो लिटरेरी मीनिंग है ये लैटिन वर्ड से डिराइव किया हुआ है, एडोलसेयर मीनिंग टू ग्रो अप, ठीक है। जैसे ये ट्रांजिशन होती है physical and psychological human development, और ये एज ऐसी होती है, इसको हम बहुत रिस्की एज कहते हैं, ठीक है। इसके लिए आप जो मर्जी कुछ लिखिए, एडोलसेंस की एज से आप जस्ट अभी गुजर कर आए हो तो बहुत बेटर आप इस चीज़ को जानते हो। टीनेज एज इसमें आती है, ट्वीन्स एज इसमें आती है, ठीक है। तो स्टैनले हॉल ने एडोलसेंस के बारे में बहुत अच्छी बात कही हुई है कि ये एक ऐसी एज है, a period of great stress and strain, storm and strife, ठीक है। हमारे दिमाग में हमेशा हलचल मची रहती है, बहुत जल्दी स्ट्रेस आउट हो जाते हैं, एग्रेसिव हो जाते हैं किसी भी चीज़ों को लेकर, क्लियर। तो ये लिटरेरी मीनिंग आप इसका देख सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें है 3 मेन स्टेजेस ऑफ एडोलसेंस। तो ये तीनों की तीनों क्या हैं? सबसे पहली है हमारे पास 9 से 13 साल तक, जिसको हम बोलते हैं अर्ली एडोलसेंस एज, ठीक है। जब बच्चा हम कहते हैं कि, अ, फोर्थ फिफ्थ की क्लास में, फोर्थ क्लास में होता है तो वो आता है अर्ली एडोलसेंस में, वो एंटर कर जाता है फोर्थ क्लास से लेके एट्थ क्लास तक कह लो या फिर सेवन्थ क्लास तक कह लो, इस तरह का थोड़ी सी फ्लक्चुएशन होती है, ठीक है। तो उसके बाद आती है मिड एडोलसेंस, जब बच्चा होता है नाइन्थ टेंथ क्लास में, ठीक है, तो ये होती है mid adolescence age. This stage is distinguished by the, uh, development of separate identity from parents, ठीक है। पेरेंट्स से बच्चा अपनी खुद की आइडेंटिटी फील करने लगता है, वो खुद को थोड़ा सा बड़ा बड़ा फील करने लगता है, ठीक है। तो लेट एडोलसेंस एज होती है 16 से 19 साल तक, 16 से 20 साल तक, ऐसे हम कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बच्चे की जो फिजिकल डेवलपमेंट है ना वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाती है। हम कहते हैं कि फिजिकल जो ग्रोथ है, फिजिकल डेवलपमेंट मीन्स क्या, ग्रोथ, ठीक है। डेवलपमेंट का जो फिजिकल एस्पेक्ट है हम उसको ग्रोथ कहते हैं, कि बच्चे की जो बॉडीली स्ट्रक्चर है उसमें जो चेंजेस आने हैं, कोई हाइट है, वेट है, ठीक है, जो भी फिजिकल चेंजेस आते हैं वो 18 साल की उम्र तक आ जाते हैं, उसके बाद ज़्यादा चेंजेस नहीं आते हैं, ठीक है।
तो ये होता है लेट एडोलसेंस। तो ये तीनों चीज़ें भी आपने मेंशन कर करानी है। अगर आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पूछे जाते हैं तो आप थोड़ी सी इंट्रोडक्शन तो देंगे ना कि तीन तरह की इसमें स्टेजेस होती हैं, फिर आप इसके कैरेक्टरिस्टिक्स पर बढ़ेंगे। क्लियर? अब हम देखते हैं इसके जो development characteristics of young adolescence क्या होते हैं। अब देखिए, जैसे कि हमने जो पॉइंट्स डिस्कस किए हैं कि ये बहुत क्रिटिकल टाइम होता है, आइडेंटिटी को लेकर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, रोल कंफ्यूजन होती है यहाँ पर, ठीक है। With the outset of puberty comes an explosion of growth, physical, intellectual, emotional, social, spiritual, सभी तरह की हम कहते हैं कि ग्रोथ होती है और दिमाग में पूरी हलचल होती है इस टाइम पे। हम दूसरों की अटेंशन पाना चाहते हैं एडोलसेंस टाइम पर, ठीक है। हमारे किस तरह की क्लोथिंग है, कौन हमें देख रहा है, हमारी आ, हम किसको इन्फ्लुएंस कर पा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, ठीक है। पीयर ग्रुप हमें इन्फ्लुएंस करने लगता है, या फिर कोई हम मूवीज़ में देखते हैं कोई लेटेस्ट ट्रेंड है तो हमें लगता है कि हमें वही कपड़े चाहिए, वही हेयर स्टाइल चाहिए, सारी चीज़ें हमें एग्रेसिव होते हैं बच्चे इस टाइम पर। क्लियर? वन बाय वन हम इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए फिजिकल क्या होते हैं कि it is the onset of puberty, ठीक है। Development of secondary sex characteristics आते हैं, ग्रो रैपिडली, ठीक है, रैपिडली ग्रोथ होती है। यहाँ पर हम कहते हैं एकदम से बच्चे की जो आवाज़ है वोकल कॉर्ड में फ़र्क पड़ जाता है, भारी भारी सी आवाज़ हो जाती है, ठीक है। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, बच्चे की हाइट निकल कर आती है, सेल्फ कॉन्शियस हो जाते हैं बॉडी इमेज को लेकर कि हम मोटे हैं पतले हैं, ठीक है, हमारे बारे में दूसरा क्या सोच रहा है, इस तरह की चीज़ों के बारे में बच्चे बहुत कॉन्शियस हो जाते हैं। और यहाँ पर हम कहते हैं कि बच्चे की जो फिजिकल एक्टिविटीज़ है ना वो काफ़ी होनी चाहिए ताकि उसकी बॉडीली जो ग्रोथ है वो स्ट्रांगली हो पाए, ठीक है, स्ट्रांग बॉडीली स्ट्रक्चर उनको मिल पाए। नेक्स्ट देखिए इसमें है कॉग्निटिव या इंटेलेक्चुअल हम कह सकते हैं। कॉग्निटिव किसके साथ रिलेटेड है? हमारे माइंड के साथ रिलेटेड है, ठीक है। इंटेलेक्चुअल हो गया, कॉग्निटिव वर्ड हो गया, या फिर मेंटल डेवलपमेंट, ये तीनों एक ही चीज़ को दर्शाते हैं। अब कॉग्निटिव में देखिए क्या होता है कि यहाँ पर बच्चों की जो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है वहाँ पर पहुंच जाते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट में। बच्चे इंटेलिजेंट हो जाते हैं, वो इमेजिनेशन उनकी स्टार्ट हो जाती है, वाइडली चीज़ों को देख पाते हैं, ठीक है। उनकी पर्सनल फिलोसफी स्टार्ट हो जाती है कि ये चीज़ें ऐसी होनी चाहिए, ये ऐसी होनी चाहिए, यानी कि वो खुद की फिलोसफी, हम कहते हैं ना कि तो अपनी फिलोसफी मत झाड़ यहाँ पर आकर, तो वो टाइम ये है यंग एडोलसेंस का, जब बच्चे खुद की फिलोसफी झाड़ने लगते हैं, हम कहते हैं कि उनकी खुद की थिंकिंग डेवलप होती है, क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स बच्चों के डेवलप होते हैं, ठीक है। बिकम्स आर्ग्यूमेंटेटिव। अब ये अक्सर बच्चे जब पेरेंट्स बच्चों को कुछ कहते हैं कि बेटा आप ऐसे करो ऐसे करो, तो बच्चे बोलते हैं मम्मा अब मैं बड़ा हो गया हूँ, छोटा नहीं हूँ, आप मुझे मत समझाओ, ठीक है। आर्ग्यूमेंट्स होते हैं बच्चों के बीच में, पेरेंट्स के बीच में, और वो खुद को मैच्योर समझने लगते हैं, जबकि वो अभी एडोलसेंस है, मैच्योर नहीं है, एडोलसेंस है। आर्ग्यूमेंट स्टार्ट हो जाते हैं, वो डिसीजन मेकिंग स्किल्स अपने डेवलप करते हैं। उन पर पेरेंट्स अपने कोई भी डिसीजन थोप नहीं सकते कि बेटा आपने ऐसे ही करना है, ऐसे ही करना है। आज के टाइम में बच्चे डिसीजन मेकिंग खुद की करते हैं, उनकी खुद की चॉइसेस होती हैं।
ठीक है। तो ये हो गया हमारा कॉग्निटिव इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट। इसमें आप कुछ अपने पॉइंट्स भी ऐड कर सकते हैं जो आपके माइंड में हो, तो मुझे कमेंट भी कर सकते हैं आपकी कॉग्निटिव में ये पॉइंट्स हम एक्स्ट्रा और ऐड कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास इमोशनल डेवलपमेंट। अब देखिए जब एडोलसेंस की एज है तो यहाँ पर हर जो चीज़ है ना पूरी पीक लेवल पर होती है। मॉरल भी हम कहते हैं कि पूरी पीक लेवल पर है, सोशल है, इमोशनल है, कॉग्निटिव है, सब चीज़ें पूरे पीक लेवल पर होती हैं। तो इमोशनल डेवलपमेंट भी यहाँ पर होती है। बच्चे यहाँ पर क्या होते हैं, सेंसिटिव होते हैं। किसी ने कोई ज़रा सी बात कह दी तो मुंह फुलाकर बैठ जाएंगे। Sensitive and are prone to outbursts, ठीक है, आउटबर्स्ट्स। देन हम क्या क्या कहते हैं कि उनको बहुत ईजिली मैनिपुलेट किया जा सकता है, बहुत जल्दी किसी की भी बातों में आ सकते हैं। तो जो चीज़ बच्चों को अपने फेवर में लगेगी ना उसकी बातों में वो आ जाएंगे। कोई बोल देगा कि तुम बहुत अच्छे लग रहे हो या फिर तुम आज स्लिम लग रहे हो, तो वो बस उनसे इन्फ्लुएंस हो जाता है कि ये बंदा बस ये तो मेरा भला ही चाहता है, ठीक है, चाहे वो उसको चालाकी से उसको कुछ ना कुछ बोल रहा हो, ठीक है। बच्चे के अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट की भावना आती है, सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है, सीक अटेंशन होती है, उनको अटेंशन चाहिए हर किसी की, लव एंड अफेक्शन चाहते हैं, इमोशन ऑफ एंगर आ जाता है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स जो मैं आपको बोल रही हूँ आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। Affection, love, anger, worry, joy, pleasure, ये सारे क्या होते हैं, इमोशनल के अंदर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स मेंशन नहीं किया, लेकिन आप ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। Then a desire to become independent, तो जैसे कि कॉग्निटिव में हमने देखा था बच्चे सेल्फ डिसीजन मेकिंग स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पर इमोशनल में उनके अंदर एक इमोशन होता है कि मुझे अब इंडिपेंडेंट होना है, ठीक है, independent for taking my own decisions, for doing my own work, या फिर so and so. Over react करते हैं किसी भी चीज़ पर या फिर एम्बेरसमेंट पर, रिजेक्शन पर। क्लियर हो गई ये चारी सारी चीज़ें। देन एक्सपीरियंस इंक्रीजिंग, उनके अंदर जो सेक्सुअल फीलिंग्स हैं वो डेवलप होती हैं। तो ये सारे हैं इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक्स। नेक्स्ट देखिए हमारे पास है सोशल, इसको देखिए इंटरपर्सनल भी कहते हैं। इंटरपर्सनल यानी कि अपने पीयर्स के साथ, जो आपकी सोसाइटी है, कम्युनिटी है, उसके साथ, ठीक है। तो सोशल इंटरपर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स ये क्या होती हैं, यहाँ पर बच्चों पे इन्फ्लुएंस होता है अपने फ्रेंड्स का, पीयर ग्रुप्स। हम, हम कहते हैं कि हमारी दोस्ती ये सदा सदा चलती रहेगी, है ना, चाहे वो आप ग्रेजुएशन में आकर ही भूल जाओ कि तू भाड़ में जा, मैं तो भूल गया तेरे को, लेकिन उस टाइम पर एडोलसेंस के टाइम पर पूरी ऐसे होता है कि हमारी पक्की यारी है, है ना। तो यहाँ पर बच्चे जो हैं सोशल कॉन्शियसनेस होती है, उनको अप्रेज चाहिए सोसाइटी में, उनको ऐसे होता है कि हमें ये ग्रुप ज्वाइन करना है, हम उसके काबिल बन जाएं, एंड सो एंड सो, ठीक है। Seek deeper friendship based on shared interest, loyalty. अब देखिए जो ग्रुप्स होते हैं ना, बच्चा किसी ग्रुप को ज्वाइन करना चाहता है तो उस तरह की नेचर वो खुद की बनाना चाहेगा, ड्रेसअप सेंस या फिर जो भी ग्रुप के मेंबर्स शेयर करते हैं कॉमन एट्रीब्यूट्स, वो उस तरह बनना चाहेगा ताकि वो उस ग्रुप का पार्ट बन पाए। क्लियर हो गया। ग्रुप लॉयल्टी होता है इसमें, सोशल सर्विस होता है, बच्चे बहुत हेल्पफुल हो जाते हैं अपने फ्रेंड्स को लेकर या फिर सो एंड सो, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास है मॉरल डेवलपमेंट कैरेक्टरिस्टिक्स। तो मॉरल में क्या होगा, यहाँ पर tend to be legalistic, focusing on rules and fairness. बच्चे बहुत जल्दी ओल्ड बिलीफ्स को ना वायलेट कर देते हैं कि ये सब पुरानी बातें हैं, हमें मत सिखाओ, ठीक है। यहाँ पर बच्चे जो राइट एंड रॉन्ग है उसको किस तरह से डिटरमाइन करते हैं, बाय रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं refrain moral beliefs of parents but begin to test rules of childhood. जो पेरेंट्स कहते हैं उसको बोलते हैं कि आपको नहीं पता, ये हम जो लाइफ में एक्सपीरियंसेस लेते हैं बच्चे उसी को देखकर सीखते हैं और उसी को सच मानते हैं, यही उनकी मॉरल डेवलपमेंट होती है, ठीक है। Then they basically seek approval from others about their own choices. For example, जैसे हमने कपड़ों की बात की है या फिर कोई और चीज़ों को रिलेटेड, जब तक दूसरा बंदा उसको प्रेज नहीं करता उनको ऐसे लगता है कि डाउटफुल सा लगता है, ठीक है। तो जब कोई दूसरा पर्सन उनकी चॉइस को अप्रिशिएट करता है, अप्रेज करता है, तो वो भी हम कहते हैं कि मॉरल कैरेक्टरिस्टिक होती है कि हाँ उस पर्सन की तरफ उनका झुकाव हो जाएगा कि वो मेरे हक की बात कर रहे हैं एंड सो ऑन, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी ये मॉरल कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो देखिए इसमें स्पिरिचुअल कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं, आप चाहें तो इनको भी देख सकते हैं। वैसे आपके सिलेबस में जो है वो है moral, cognitive, emotional and social, ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो स्पिरिचुअल होती हैं जो हमारी अंतरात्मा के साथ रिलेटेड होती हैं, which decides what is right what is wrong, ठीक है, जो हमें इंटरनली सही लगती हैं या गलत लगती हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ये कैरेक्टरिस्टिक्स का टॉपिक जो है ये कंप्लीट होता है। तो इसको आप ध्यान से, अगर आपने वीडियो सुन ली है ना तो आप अपनी वर्डिंग में I am sure paper में अच्छे से लिख कर आ सकते हैं। देखिए कुछ वर्ड्स होते हैं जो डेफिनेटली आपको पेपर में मेंशन करने चाहिए और किस तरह से आपको पेपर प्रेजेंट करना है, कौन सी चीज़ हाईलाइट करनी है, आंसर को स्टार्ट किस तरह से करना है और एंड किस तरह से करना है, ये b.ed में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो आप ज़रूर वीडियो चेक कीजिए, उससे आपके जो marks हैं वो बहुत अच्छे आएंगे डेफिनेटली। सो फ्रेंड्स, वीडियो को एक थम्स अप ज़रूर दिखाइए अगर आपको हेल्पफुल लगी, और मिलते हैं अगले सेशन में। Till then keep watching friends.